आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ paneer Gulabjamun की रेसिपी, जो कि बनाने में एकदम आसान है, अब तक की सबसे इजी Gulabjamun है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। बिल्कुल भी कोई खा के नहीं बता पाएगा कि आपने इसे पनीर से बनाया है। तो बनाना शुरू करते हैं। Gulabjamun के लिए सबसे पहले चाशनी बनाएँगे। तो मैंने यहाँ आधा कप चीनी ले लिया, उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और थोड़ी सी मैंने इलायची को ऐसे क्रश करके डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और चाशनी को पकने देंगे, तब तक हम आगे का काम कर लेते हैं। यहाँ मैंने 100 ग्राम पनीर ले लिया है। पनीर को हाथों से अच्छी तरीके से क्रम्बल कर लें। आप चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं या मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन मिक्सर में ग्राइंड करने से क्या होगा कि ये बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा, तो आप इसे ग्रेट करें या तो हाथों से ऐसे ही क्रश कर लें। पनीर को बहुत अच्छे से क्रश कर लिया। अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे क्योंकि हमें इसे बहुत अच्छे से गूँथना है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच मैदा डालेंगे। 100 ग्राम पनीर के लिए मैंने एक चम्मच मैदा डाला है। अगर आप 200 ग्राम ले रहे हैं तो दो चम्मच डालें। साथ में वन फोर टी स्पून इसमें हम baking powder डालेंगे। बेकिंग सोडा नहीं, मैंने यहाँ baking powder डाला है। इससे जो Gulabjamun है अच्छे फूलेंगे। अच्छे से हमें इसे मसल मसल के अच्छे से गूँथना है ताकि जो पनीर के दाने हैं बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएं और बिल्कुल ये जो डो है बिल्कुल मक्खन जैसा हो जाए। देख सकते हैं मैंने इसे बहुत अच्छे से गूँथ लिया है। थोड़ा सा अच्छे से और मसल मसल के गूँथ लेंगे। डो हमारा बिल्कुल रेडी हो गया। ऐसे पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे और यहाँ चाशनी भी बिल्कुल तैयार हो गई है। चाशनी को साइड में रख देंगे। एक तार से थोड़ी सी कम चाशनी बना के तैयार करनी होती है। Gulabjamun को फ्राई करने के लिए तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया एकदम धीमी आंच पे। अब हम Gulabjamun के छोटे छोटे बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे। बॉल्स बिल्कुल स्मूथ होने चाहिए, क्रैक बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। वैसे भी इसमें क्रैक्स नहीं आएंगे, ये मतलब डो इतना सॉफ्ट है कि बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आएंगे। और मैंने यहाँ सारे Gulabjamun बना के तैयार कर लिए हैं और फटाफट से हम इसे फ्राई कर लेते हैं। देख सकते हैं कितने सुंदर लग रहे हैं। सबसे पहले एक Gulabjamun को डाल के देखेंगे कि ये फट तो नहीं रहा है ना। अगर ये फटता है तो आप थोड़ा सा मैदा और ऐड कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल परफेक्ट था, बिल्कुल भी नहीं फट रहा था। जैसे ये थोड़ा सा देख लें कि हल्का सा पकने लग जाए तब हम बाकी के Gulabjamun इसमें ऐड करेंगे। तो 100 ग्राम पनीर के लिए एक चम्मच मैदा बहुत है, इससे ज़्यादा आप बिल्कुल भी ना डालें वरना आपके Gulabjamun कड़क हो जाएंगे। और यहाँ मैंने सारे Gulabjamun को एक बार में ही डाल दिया क्योंकि ये फट नहीं रहा था, बहुत अच्छे से फ्राई हो रहा था। और मैं Gulabjamun को नहीं हिला रही हूँ, बस तेल को ऐसे बीच बीच में हिलाते रहना है ताकि Gulabjamun हर तरीके से हर तरफ से गोल्डन ब्राउन अच्छे से सिक जाए। इसे फ्राई करने में आपको सात से आठ मिनट का समय लग जाएगा क्योंकि हम इसे धीमी आंच पे ही फ्राई कर रहे हैं। और यहाँ देख सकते हैं Gulabjamun में बहुत प्यारा सा कलर आ गया है, देखने में कितना सुंदर लग रहा है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। Gulabjamun को निकाल के सीधे हम चाशनी में डालेंगे। चाशनी में डाल के हम इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे और 10 मिनट बाद हमारा Gulabjamun खाने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाता है। तो आप भी इस Gulabjamun की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिएगा। Bye bye.